कुछ दिन पहले इन बापाजी से मेरी मुलाकात उस वक्त हुई जब मैं रीडियो पर रात बारा बजे से दो बजे तक की एलेक्शन की खुसुसी ट्रांस्मिशन का प्रोग्राम करके घर वापस जा रहा था इतनी रात हो गई है ते तुसी एठे एक्षलोने बेच रहे हैं तो इस वड़ी बाद तो हम फैसलाबाद में इस वड़ मैकडानल्ड के सामने बिल्कुल इस वड़ मौजूद है आपको हम दिखा दे हैं यह मैकडानल्ड फैसलाबाद का जनाब सत्याना रोड के ऊपर आप देख रहे हैं इस वड़ जनाब यहां हमें यह नजर आए और यह बजूर्ग हैं कितनी इन बाबाजी की उमर 80 साल से जाइद है यह भीड नहीं मांगते बल्के बच्चों के खिलों ने फरोगत करके गुजर बजर करते हैं इनकी वीडियो वाइरल होने के बाद पूरी दुनिया से लोगों ने इनके साथ राप्ता किया और इनकी मदद की पाकिस्तान के लोगों ने एक बार फिर ये साबित कर दिया कि वो एक मदबकार और सच्चे जजबात रखने वाली कौम है इस वीडियो में वही बाबा जी उन तमाम लोगों का शुक्रिया दा कर रहे हैं जिनोंने उनकी वीडियो वाइरल होने के बाद हर तरह से उनकी मदद की आपके वीडियो बहुत वाइरल हुई तो लोगों ने आपकी बहुत बहुत जादा कर रहे हैं आपके दिया ज़िया अदा कर रहे हैं तो बाबाजी मैंने वीडियो जो बनाई थी मुझे पुद नहीं इंदादा था वीडियो जो है वह उतनी वाइरल हो आपको पता है लोगों को पुरे वाइज पुरे दिया से कितना लोगों ने आपके लिए दूआएं दी हैं वाल शुक्रया पाइसां के लोगों एल्प की उन लोगों का भी शुक्रिया करते हैं दो आब लोगों से जाजए चार पहस्तान के बड़ा मुभब रहें दूसरे का ख्याल करते हैं लोग बहुत बहुत शुक्रिया बबाग जी जुन्होंने मेरी आईडी पर वीडियो देखी फिर मेरे बाबा-जी का जब कॉंट्टैक्ट नंबर उनको दिया तो लोगोंने बाबा-जी की जो मदद कर सकते थे पूरी दुन आई आई